आइए गाईज आज केमरा खेतों में गुमाते हैं और देखते हैं कैसे किसान और नील गाय एक साथ चारों तरफ भूमते नजराएंगे खेत के एक कोने में नील गाय चर रहे हैं तो दूसरे कोने में किसान काम कर रहा है यह अध्भूज ना जा रहा है मैं यहां के किसानों को सलूट करता हूँ यह नील गायों पर ध्यान नहीं देते हैं खेती में फसल मिचाती रहती हैं बहुत लाजबाब चीज़े देहों कितना जबरदस्त वाह एक सीन प्लीज यार इस नील गाय के नाम से एक बार सब्सक्राइब जरूर देए हैं दो जोड सारे जानवर इन लोगों के पालतु है कि आस पास मुआइब लोग अपने कुदाल से फावड़ से काम कर रहे हैं रोगाई ने लगाया शक्राहे है और छोड़ सामने देख सकते हो, पूरा यह आज में चारत हुट्व से देखो वो खड़े और यहाई नहीं लगाय देखो देखो, बहुत अच्छा सा फील होता, जैसा लोगों को जंगली जानवरों के सामने साथ खले देखते हैं, और कोई एक्षन नहीं, कोई इनके साथ दुर भ्यवार नहीं, देखो, कहीं भी दिखाओ, कैमेरे को किदर भी अगर मिली जाओ, कहीं भी गुमाओ, जो सामने मादाओं के जुट पर एक पावरफुल नर काधिकार होता है, वो भी दूर देखो, पेड बुर नीच आए, छाओं में खड़ा हुआ है, दोस्तों, इसे नजारत देखता हुने में मुझे बड़ा आनन दाता है, कि जंगली जैनवरों कि इतने फैमिलियर होगे लोगों से देखो, पीछे एक तो ऐसा नजार आने वाला है आपके सामने, बिल्कुल बंदा और नीलगाय के पास में ही अपने खेत में काम कर रहा है, और नीलगाय के कोई डर भे नहीं है, अब देख सकते हो, आप यह बंदा वो देखो, दूर, यह ज़्यादा दूर नहीं इतनी है, सो मेटर, पचास मेटर की दूरी पर, अब मैं उधर लेके चलता हूँ, जो बिल्कुल नीलगाय के साथ ही खेत में काम कर रहा है, चलो और गुमाता हूँ थोड़ा सा दोस्तों, आच तक जरूर देखना बहुत मजाने माला है, बहुत, ऐसा ही लगेगा, जैसे ते नीलगा है कि एक अभी डंडा मारने वाला है, उसके बिल्कुल पास में उसका फावड़ा उसके कंदे पर है, उसके खुदाल, अब लेके चलता हूँ, यह पीछे गुमेगा, वह देखो, थोड़ा थोड़ा नीलगाय के पीछे बिल्लकुल देखो, अब देखो, यह देखो, ऐसा नीलगाय के मारने वाला हो, नीलगाय के कोई फरक नी, और छोटे बच्चे के साथ, आराम से, ऐसा नजारा देखता है, जाएसा लगता है, वा, इसान कितना बड़े दिल वाला है, वो जानता है, यह जान पर फसल को कम नुक्सान करते हैं, और अपना जीवन ज़्यादा ग गास और दूब सी होती है, उसको सरते हैं, छोटा बच्चा जारा इसके लिए जरूर लाइक करें दोस्तों, धन्वाद लाश्तों देखने के लिए